जय हिंद esmartereveryday Channel में आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में भारत डायनामिक लिमिटेड द्वारा जारी की गई नई भर्ती के बारे में बात करूंगा। ये भर्ती आप सभी के लिए दोस्तों बहुत ही ज़रूरी हो जाता है क्योंकि इसमें जो सैलरी है बहुत ही अच्छी खासी यहाँ पर मिलती है। और इसके अलावा दोस्तों इसमें जो क्वालिफिकेशन है यहाँ पर दो पोस्टों के लिए यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है। इसमें बात करें तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपके पास क्या होना चाहिए, तो सिंपली यहाँ पर बात करें तो अगर आपके पास डिप्लोमा है, बीएससी है, बीटेक है, सीए है या आईसीडब्ल्यूए या एमएससी या एमबीए कर रखा है तो दोस्तों आपके लिए इस भर्ती में यहाँ पर अलग अलग पोस्टों में यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और वहीं एज की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर जो एज है जनरल का जो मैक्सिमम एज यहाँ पर रखा गया है अट्ठाईस साल रखा गया है, एस सी एस टी का तैंतीस साल और ओबीसी का यहाँ पर इकतीस साल रखा गया और पीएचडी वाले के लिए यहाँ पर तैंतीस वर्ष यहाँ पर उम्र सीमा रखी गई है। चलिए अब हम वैकेंसी की डिटेल की बात कर लेते हैं, किसमें कितनी वैकेंसी निकाली गई है। नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो गई है सत्तर यहाँ पर पोस्टों में वैकेंसी निकाली गई है। वहीं यहाँ पर दो अलग अलग पोस्टों के लिए अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। प्रोजेक्ट इंजीनियर की पचपन है और यहाँ पर प्रोजेक्ट ऑफिसर की यहाँ पर पंद्रह वैकेंसी निकाली गई है। जैसे ये प्रोजेक्ट इंजीनियर है इसमें भी अलग अलग इसमें निकाले गए हैं, जैसे कि प्रोजेक्ट मैकेनिकल, प्रोजेक्ट इलेक्ट्रिकल। तो चलिए मैं आगे मैं इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों मैं बता देता हूँ यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस कैसे रखेगा। तो दोस्तों यहाँ पर किसी प्रकार का कोई भी यहाँ पर एग्जाम कंडक्ट नहीं कराया जा रहा है, सबसे पहली बात तो आपको ये ध्यान में रखनी है। इसके अलावा यहाँ पर जो अलग अलग पोस्ट निकाली गई है उसमें यहाँ पर आपका एक्सपीरियंस भी यहाँ पर मांगा गया है। अगर आपका एक, एक, एक साल का एक्सपीरियंस है तो तीन मार्क्स मिलेंगे और दो साल का एक्सपीरियंस है तो छः मार्क्स और तीन साल का अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो दस मार्क्स यहाँ पर मिलने वाले हैं। टोटल यहाँ पर आप देख सकते हैं। वहीं इंटरव्यू का यहाँ पर पंद्रह मार्क्स रखा गया है और वहीं एग्रीगेट मार्क और जो परसेंटेज है इसके भी यहाँ पर यहाँ पर सेवेंटी फाइव मार्क्स आपके दिए जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों एप्लीकेशन फ़ीस आप देख सकते हैं, ऑनलाइन दोस्तों इसको अप्लाई करना रहेगा, ठीक है। बहुत ही सिंपल है, मैं आपको बताऊंगा ऑनलाइन कैसे अप्लाई कर सकते हैं। जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए तीन सौ रुपये परीक्षा शुल्क रखा गया है और वहीं S C S T P W D को कोई परीक्षा शुल्क नहीं रखा गया। सैलरी यहाँ पर दोस्तों मिनिमम यहाँ पर तीस हज़ार से लेकर उनतालीस हज़ार तक यहाँ पर जो सैलरी है वो चली जाती है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इंपॉर्टेंट डेट कब से आप अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन ये बारह मार्च से चालू हो जाएगा, ठीक है। यानी कि दोस्तों आज ही के डेट से ये चालू हो जाएगा। मैं आपको बताऊंगा कैसे आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, तो वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा। और वहीं जो लास्ट डेट की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस रखा गया है। और यहाँ पर दोस्तों जो इंटरव्यू का जो एडमिट कार्ड है वो यहाँ पर जल्द official website पर अपडेट कर दिया जाएगा। जैसे ही अपडेट किया जाएगा आपको इस चैनल के माध्यम से सूचित कर दिया जाएगा, तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। चलिए दोस्तों मैं आपको अब आपको इसकी official website पर लेके चलता हूँ और सारा कुछ मैं आपको बताता हूँ कि आप अप्लाई कैसे कर सकते हैं। दोस्तों ये आपके सामने शो हो रहा है भारत डायनामिक लिमिटेड की official website. वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस पर आप जाके डायरेक्ट इसकी वेबसाइट पर आप आ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर सबसे पहले वेबसाइट का इंटरफेस आप देख सकते हैं, कुछ ऐसा दिखता है, ठीक है, इंटरफेस, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों हम बात करें कि आपको ये भर्ती आपको कहाँ पे दिखेगी। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं कैरियर्स लिखा गया है, ठीक है। कैरियर्स पे आपको सिंपली क्लिक कर लेना है, ठीक है। कैरियर्स पे क्लिक करेंगे तो देखेंगे इसके द्वारा जितनी भी यहाँ पर वैकेंसी निकाली जाती है भारत डायनामिक लिमिटेड के द्वारा, तो यहाँ पर सारी वैकेंसी आप देख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों हम बात कर लेंगे, ये आपके सामने ये दिख रहा होगा click here to vacancy और national career service N portal, ये 2.2 MB का ये फाइल है, ठीक है। इस पर आपको सिंपली क्लिक कर लेना है, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे तो जो इसकी ऑफिशियल ये देखिएगा जारी किया गया है जो यहाँ पर notification, वो आप देख सकते हैं, ठीक है। सारी डिटेल मैंने आपको बता दी। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर यहाँ पर एक्सपीरियंस कितना मांग रखा है, यहाँ पर वैकेंसी को अलग अलग कैटेगरीज वाइज यहाँ पर बांटा हुआ है जो आप देख सकते हैं, ठीक है। और PWBD के लिए भी यहाँ पर वैकेंसी का अनाउंसमेंट किया गया है जो आप देख सकते हैं। इसके बारे में मैंने बता ही दिया। और यहाँ पर दो वैकेंसियों के बारे में मैंने बताया, जैसे कि मैंने बताया प्रोजेक्ट इंजीनियर की आप देख सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट ब्रांच के लिए अलग अलग यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है। और उनकी यूनिट भी यहाँ पर आप देख सकते हैं किस यूनिट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं वो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अगर मैं बताऊंगा कि अप्लाई कैसे करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बी बी टेक में आपका सिक्सटी परसेंट होना चाहिए, सारा क्राइटेरिया यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। इसके अलावा अलग क्वालिफिकेशन के लिए भी जो अलग इनके अलावा बी बी टेक नहीं किए हैं या उन्होंने किसी और क्वालिफिकेशन कर रखा है, सी ए कर रखा है, उनके लिए भी यहाँ पर वैकेंसी है, वो आपको यहाँ पर देख लेना है, ठीक है। और इसके अलावा दोस्तों हम बात करें यहाँ पर फीस के बारे में मैंने बता दिया। चलिए अब हम बात कर लेते हैं आप इसको अप्लाई कैसे करेंगे। अप्लाई करने के लिए आपको फिर से यहाँ पर यहाँ पर डायनामिक की वेबसाइट पे आना होगा, यानी कि भारत डायनामिक लिमिटेड की official website पे आना होगा। यहाँ पर आने के बाद इस पर आपको यह दिखा गया नेशनल करियर सर्विस के माध्यम से ही आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। चलिए चलिए अब हम इस पर क्लिक कर लेते हैं, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नेशनल करियर सर्विस की हम official website पर आ गए हैं। दोस्तों इसी वेबसाइट के थ्रू आपको इस पोस्ट के लिए आवेदन करना होगा। तो यहाँ पर अगर आपने पहले से ही यहाँ पर यूज़र नेम और पासवर्ड आपके पास है तो आप सिंपली साइन इन करके इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर नहीं है तो यहाँ पर न्यू यूज़र साइन अप करके बहुत ही सिंपल रहता है, यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। फिर यहाँ पर यूज़र नेम और पासवर्ड डाल के साइन इन करके फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्म भरते समय दोस्तों अगर आपके आपके किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम होती है, आपके मन में कोई सवाल है इस भर्ती से रिलेटेड, मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी इस इस फॉर्म के लिए आवेदन कर सके और अप्लाई कर सके। दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching. जय हिंद।